नमस्कार, StudyIQ IAS Hindi में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं Virad Dubey। आइए चर्चा करते हैं एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय पर। आज सभी लोगों को मालूम होगा कि Indian National Congress यानी भारतीय राष्ट्रीय जो Congress है, जिसे सामान्यतः हम Congress कहते हैं, अब इसमें नए अध्यक्ष के पद का चुनाव हो चुका है। और इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए आगामी परीक्षाओं में निश्चित रूप से यहाँ से एक महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकता है Indian National Congress से रिलेटेड, चाहे वो प्रीलिम्स को ध्यान में रख के बनाया दिया जाए या फिर मेंस में, या फिर Indian National Congress किन परिस्थितियों में स्टैब्लिश किया गया था, Indian National Congress के अध्यक्षों के कार्यकालों के बारे में, जो महत्वपूर्ण अध्यक्ष हैं उनके बारे में पूछा जा सकता है। साथ ही साथ जो Indian National Congress है उसका स्वाधीनता संग्राम में किस प्रकार से योगदान रहा है, किस प्रकार से उन्होंने चीज़ों को लीड किया, ठीक है, और स्वाधीनता के बाद उनके किस प्रकार के रोल रहे, इत्यादि चीज़ों पर आपसे प्रश्न जो है वो पूछे जा सकते हैं। तो आज के इस सेशन में हम लोग जानेंगे Indian National Congress के बारे में शुरू से लेकर के अंत तक, मतलब 1885 से लेकर के जब से ये जो Congress है एस्टैब्लिश हुआ है 1885 में, वहां से लेकर के हम लोग आज 2022 में जब इनके अध्यक्ष चुने गए हैं mallikarjun kharge जी, तो वहां तक के इतिहास को समझने का प्रयास करेंगे इसके माध्यम से आज के इस स्टोरी में। बहरहाल बहुत ही कह सकते हैं कि इंपॉर्टेंस रही है इंडियन स्ट्रगल में, अगर देखें इंडियन इंडिपेंडेंस स्ट्रगल में Indian National Congress की, नो डाउट इसमें बहुत सारे महान जो है नेतृत्वकर्ता लोग जो हैं वो समक्ष आपको देखने को मिलते हैं इस Congress में। तो इस पर्टिकुलर सेशन में हम 1885 से लेकर के 1885 से लेकर के जो महत्वपूर्ण अध्यक्ष रहे हैं, जो महत्वपूर्ण अध्यक्ष रहे हैं उनका संक्षिप्त में हम यहाँ पर वर्णन करने का प्रयास करेंगे 1885 से लेकर के अभी तक। बहरहाल सबसे पहले हम जानते हैं न्यूज़ क्या है, खबर क्या है। आप देख सकते हैं यहाँ पर दो महान हस्तियों के नाम हैं। Congress में इन दो लोगों को लेकर के अध्यक्ष पद को काफी ज्यादा निकटता देखी जा रही थी कि संभवतः इन्हीं में से किसी एक को अध्यक्ष का पद मिलेगा। तो एक kharge जी हैं और एक आपको दिख रहे हैं, तो Shashi Tharoor और mallikarjun kharge में किस प्रकार का निकटता रही है अगर हम वोटिंग को लेकर के बात करते हैं तो चलिए एक बार उसके ऊपर नजर डाल लेते हैं। Congress के जो प्रेसिडेंट, जो पोल रिजल्ट है 2022 का, उसको अगर हम देखें आज ही यानी अक्टूबर 19 को ये आया है, और आप देख सकते हैं इसमें mallikarjun kharge जो हैं इन्होंने रिसीव किया है 7,897 votes out of out of 9,385, 9,385, ठीक है, 9,385 वोट्स में से 7,897 वोट्स जो हैं वो mallikarjun kharge के पक्ष में गिरे हैं। और आप देख सकते हैं Shashi Tharoor के पक्ष में 1,072 वोट जो है वो आपको देखने को मिल रहे हैं। तो इस प्रकार से ये विजयी हैं एक तरीके से देखा जाए तो, और यही हैं अब अगले mallikarjun kharge जी जो हैं यही हैं अब अगले अध्यक्ष।
ठीक है, अब Congress के जो अगले अध्यक्ष हैं वो कौन हो जाएंगे? mallikarjun kharge जी। अभी तक सोनिया गांधी थी, लेकिन सोनिया गांधी जो है वो एक तरीके से एंट्रिम Congress चीफ थी। ठीक है, आंतरिक रूप से कह सकते हैं अंतरिम Congress की अध्यक्षा रही थी 2019 से, 2019 से, क्योंकि 2019 की लोकसभा के इलेक्शंस के बाद जब राहुल गांधी जी ने ये पद त्याग कर दिया था, उसके बाद से ये पद रिक्त था, उस पर अंतरिम अध्यक्ष के अध्यक्षा के रूप में सोनिया गांधी जी थीं। उसके पहले सोनिया गांधी जी का काफी लंबा कार्यकाल रहा था। इनफैक्ट सबसे लंबा कार्यकाल अगर आपको पूछा जाए Congress में किसका है तो वो सोनिया गांधी जी का ही है। ठीक है, सोनिया गांधी जो कि आपको देखने को मिलेंगी 2019 तक उन्होंने कार्यकाल यहां पर संभाला है। तो पूरी ब्रीफिंग करेंगे, पूरी चीजों को समझेंगे वन बाय वन, एक एक करके सारे पक्षों को समझने का प्रयास करेंगे और इस क्रम में हम आपको अठारह से लेकर के आगे तक का इतिहास बताने का प्रयास करते हैं। देखिए, सबसे पहले तो 1885 की अगर हम बात करते हैं, अठारह में Congress का गठन हुआ है, Congress का एस्टेब्लिशमेंट हुआ है। Indian National Congress के नाम से इसको जाना गया, भारतीय राष्ट्रीय Congress के नाम से इसको जाना गया। ठीक है, और ये जिन परिस्थितियों में गठित हुआ है, इससे पहले अगर हम इसको थोड़ा सा जोड़ना चाहें, आपने देखा कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद ब्रिटिशर्स को ये समझ में आ गया कि कहीं ना कहीं हमें भारत की जो डिमांड है, जो इंडियंस की जो डिमांड है, उनको थोड़ा बहुत हमें पूरा करना ही पड़ेगा। तो इंडियंस की डिमांड्स को पूरा करने के उद्देश्य से अगर देखा जाए तो कई सारे जो चेंजेस हैं वो लेकर के आए, जैसे विधायी कार्यों में जो लेजिस्लेचर के वर्क्स थे उसमें इंडियंस का जो इन्फ्लुएंस है वो थोड़ा बढ़ाया गया। लेकिन ब्रिटिशर्स के सामने एक समस्या और आ रही थी, उन्हें ये लगता था कि कोई ऐसा मंच होना चाहिए जिसके माध्यम से हम और निकट आ सकते हैं भारतीय जनता के। अब उसके एस्पेक्ट्स भले ही दूसरे रहे हों, ठीक है, एस्पेक्ट्स उसके भले ही दूसरे रहे हों, शायद वो इसका फायदा उठाना चाहते रहे हों, लेकिन इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए उन्नीस सौ अठारह सौ पिचासी में, अठारह सौ पिचासी में, 1885 में Indian National Congress को एस्टैब्लिश किया जाता है और इसको बोला जाता है कि सेफ्टी वॉल्व सिद्धांत के तहत इसका गठन हुआ। सेफ्टी वॉल्व जो थ्योरी है उसके सिद्धांत के आधार पर इसका जो है वो गठन होते हुए दिखाई देता है। तो ये कुछ इतिहासकारों का ऐसा मानना है, लिटरली ऐसा हो तो मुझे नहीं लगता है कि वास्तविक रूप में ऐसा होता होगा। इस परिप्रेक्ष्य में मैंने आप लोगों को एक और रेफरेंस दे सकता हूं, विपिन चंद्रा जी की किताब है हिस्ट्री ऑफ मॉडर्न इंडिया, उसका रेफरेंस देकर के मैं आपको बता सकता हूं कि उसमें उन्होंने बहुत अच्छी तरीके से वो परिस्थितियां समझाने का प्रयास किया है जिन परिस्थितियों में Indian National Congress के एस्टेब्लिशमेंट हुआ था। तो उसमें से कुछ बातों का मैं आपके समक्ष प्रकाश यहाँ पर डालता हूं, आपको समझाने का प्रयास करता हूं।
तो अठारह में जब Indian National Congress का गठन किया गया तो इसके गठन के कर्ता धर्ता जो हैं वो एक रिटायर्ड कलेक्टर थे, रिटायर्ड कलेक्टर हैं, कलेक्टर हैं इटावा के। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि ये एक सिविल सर्वेंट थे, ठीक है, ये एक सिविल सर्वेंट थे जिनका नाम था ए ओ ह्यूम। क्या नाम था? ए ओ ह्यूम। तो ए ओ ह्यूम, जिन्हें आप एलन ऑक्टेवियन ह्यूम भी बोलते हैं, ये एलन ऑक्टेवियन ह्यूम थे जिनके प्रयासों से या जिन जिन्होंने Indian National Congress के एस्टेब्लिशमेंट की बात कही। अब एक तरफ तो लोगों के मन में ये बात जाती है कि उस समय सेफ्टी वॉल सिद्धांत के तहत ब्रिटिशर्स ने ये काम किया है और अंग्रेजों ने इनको जो है यहाँ पर रखा है। हालांकि मैंने आपको कहा कि ये रिटायर्ड कलेक्टर थे, लेकिन ये काफ़ी हद तक इंडिया के जो अधिकार हैं, भारतीयों के जो अधिकार हैं, उसके पक्षधर थे। और आपको इस बात को समझना चाहिए कि जिस समय Indian National Congress का एस्टेब्लिशमेंट किया जा रहा है अठारह सौ पचासी में, नव राष्ट्रवाद जो है वो उदित हुआ है, ठीक है। तो जो वो नव राष्ट्रवाद है, जो राष्ट्रवादी विचारधारा है, वो उदय हो चुकी हैं। डेफिनेटली इस बात का जब एस्टेब्लिशमेंट किया जा रहा है तो वहां पर इस चीज का तो ध्यान रखा ही जा रहा होगा कि ऐसा नहीं है कि अंग्रेजों के फायदे के लिए इसको बनाया बना दिया गया हो, या फिर उसमें शामिल होने वाले लोग ऐसे हों कि उन्हें पता ही ना चला हो कि अंग्रेजों की ये चाल है। ऐसा क्यों मैं कह रहा हूं, उसका रीजन है, उसके पीछे रीजन ये है कि जब Indian National Congress का एस्टेब्लिशमेंट किया गया था तो प्रारंभ में ये जो पार्टी है, ये हालांकि ये जरूर कहा जा सकता है कि ब्रिटिश रूल की मुक्ति के लिए नहीं बनी थी। यानी Indian National Congress जो है शुरुआत में जब बन रही है तो इसका ये प्रॉस्पेक्ट नहीं है कि हम ब्रिटिश रूल से आज़ादी चाहते हैं। ब्रिटिश जो रूल है उस ब्रिटिश रूल से आज़ादी दिलाने का जो उद्देश्य है, ऐसा उद्देश्य जो है थोड़ा बाद में आया है। मतलब इनिशियल अगर इसका हम ये देखना चाहें कि क्या उद्देश्य रहा होगा, तो उसका इनिशियल उद्देश्य संभवतः यह नहीं था, बल्कि क्या था, बल्कि ये था कि जितने भी लिटरेट लोग हैं, जितने भी पढ़े लिखे लोग हैं, जो इंडिया को समझते हैं, इंडियन नेशनलिज्म को समझते हैं, अगर हम उनकी बात करते हैं तो उनको उनके लिए एक संयुक्त मंच होना चाहिए, एक कॉमन प्लेटफॉर्म होना चाहिए। तो जिससे कि अगर हम भारत के संदर्भ में, भारत के संदर्भ में वास्तविक रूप में, जैसे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बारे में मैंने एक बात बताया आपको कि जो लेजिस्लेचर था उसमें इंडियंस का रोल नहीं था, तो जो पॉलिसी मेकिंग जो थी सारी चीजें वो ब्रिटिशर्स किया करते थे, अंग्रेज किया करते थे और अपनी मर्जी से करते थे, तो उनको रोकने टोकने वाला कोई नहीं था। सो ये लोग क्या चाहते थे कि भारत को जो भारत के पास में जो भारत को संचालित करने वाली जो नीतियां हों, भारत को संचालित करने वाली जो नीतियां हों, वो नीतियां जो है वो भारतीयों से निकलें, ठीक है, वो किसकी हों, भारतीयों से निकलें ये नीतियां।
इसलिए वे ये चाहते थे, तो जब ये चाहते थे वो चीज़, तो स्वाभाविक सी बात है कि इसका जब गठन हुआ तो इसमें जो भी उस समय के जो पढ़े लिखे लोग हैं, जो भी पढ़े लिखे लोग हैं, उन पढ़े लिखे लोगों का ये समूह हो गया, लोगों का समूह हो गया जो वास्तविक रूप में इस बात का आपस में बैठ करके निर्णय कर सकें कि पॉलिसी मेकिंग प्रोसीजर जो है वो किस प्रकार की होनी चाहिए। यानी कि ये पॉलिसी मेकिंग एक नीति संचालक कैसे हो, जैसे ब्रिटिश पॉलिसीज अगर आई तो ये कौन करेगा कि हमारे लिए ये पॉलिसी सही नहीं है, ये कौन डिसाइड करेगा, ये इसके बारे में ब्रिटिशर्स को कौन जगाएगा या उनसे शिकायत कौन करेगा, उनसे डिमांड कौन क्रिएट करेगा, इसलिए एक संस्था होनी चाहिए। तो ये इनिशियली इसलिए इस संस्था का निर्माण किया गया था और यही कारण है कि प्रारंभिक जो प्रारंभिक जो Congress के कार्यकर्ता हैं वो लिबरल आपको दिखाई देते हैं, वो नीतिगत सिद्धांतों पर चलते हुए दिखाई देते हैं और उन्हें लगता है वास्तविक रूप में आज़ादी का सेंस क्या है। अब कई सारे लोग आज़ादी का जो सेंस है वो लिटरली इस अर्थ से निकालना शुरू कर देते हैं कि अंग्रेज यहां से चले जाएं वही आज़ादी है, लेकिन इनका ये मानना था कि हमें ब्रिटिशर्स से क्या आपत्ति है, ब्रिटिशर्स से आपत्ति नहीं है, पॉलिसी जो उनकी है, जो हमें यहां पर उनका वास्तविक रूप में व्यक्ति उनकी नीतियों का गुलाम था। भारत में लूट की जो पद्धति चल रही थी, भारत का जो पिछड़ापन, आर्थिक पिछड़ापन है, वो सब जो था वो ब्रिटिश पॉलिसीज की वजह से था। तो Indian National Congress के मंच के जो लोग थे उनका यही मानना था कि इस आज़ादी का मतलब हमें होना चाहिए कि हम जो पॉलिसी है, जो नीतियां हैं, वो भारत के हित की बना सकें, डेफिनेटली। तो ये है प्रारंभिक उद्देश्य। लेकिन धीरे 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 करके, और शुरुआत में अंग्रेजों ने विश्वास भी यही दिलाया, लेकिन हुआ ये कि धीरे धीरे इस पॉलिसी में जो शुद्धिकरण होना चाहिए था, यानी नीतियों में जिस प्रकार का शुद्धिकरण लाना चाहिए था, धीरे धीरे करके जो इंडिया के की के फेवर में जो नीतियां या पॉलिसीज जो बननी चाहिए थी वो नहीं बन पाई या वो नहीं बन रही थी, फेल हो रही थी कहीं ना कहीं। आगे चल करके Indian National Congress की डिमांड्स बहुत ज़्यादा, मतलब कह सकते हैं कि मानने के बजाय इग्नोर करा जाना ब्रिटिशर्स के द्वारा शुरू कर दिया गया। तो आगे के 20 साल तकरीबन इसी तरीके से गुजरे और यही कारण है कि आगे चल करके अठारह से लेकर के अठारह सौ उन्नीस सौ पाँच, नाइनटीन हंड्रेड फाइव, अगर हम अठारह से लेकर के 1905 तक की बात करते हैं तो आपको एक नरमी दिखाई देती है 1905 तक, नरम पंथी प्रोसीजर दिखाई देता है, क्योंकि ये जानते थे कि हम हिंसा करके ब्रिटिशर्स से नहीं जीत सकते हैं, क्योंकि आफ्टर ऑल कहीं ना कहीं अंग्रेजों के पास में जो जो सेनाएं थी वो तो ब्रिटिश सेना ब्रिटिश सेना में जो लोग थे वो तो थे भारतीय सेना के ही लोग, तो उसको वो अच्छी तरीके से यूज करना चाहते थे। सो दैट इज वाई ये वाला जो सेक्शन है 1885 से लेकर के 1905 तक का, ये नरमपंथियों का समय कहलाता है, नरमपंथी। और ये जो नरमपंथी विचारधारा है ये ऐसा नहीं है कि राष्ट्रवादी नहीं है, ये राष्ट्रवादी हैं, ये राष्ट्रवादी विचारधारा के लोग नरमपंथी हैं।
ये बात हमें यहाँ पे समझनी पड़ेगी, ये बात हमें समझ जाननी ही होगी, क्लियरली समझना पड़ेगा इस चीज को, राइट। अब इसके बाद क्या होता है कि यहां पर कुछ ऐसी चीजें आनी शुरू हो जाती हैं, जैसे कि सांप्रदायिकता यहां पर आनी शुरू होती है, यानी कि राष्ट्रवादिता के साथ साथ सांप्रदायिकता जो है वो अपने पैर फैलाने लगती है। तो इसका असर Congress पे भी होता है, और जब Congress पे इसका असर होता है तो Congress के अंदर ये खिन्न भाव आता है कि वास्तविक रूप में जो संप्रदायवाद है इसको बैकएंड से सपोर्ट कौन कर रहा है, ब्रिटिश पॉलिसीज कर रही हैं। तो हमारे होने का फायदा क्या है जो हम इतने दिन से पॉलिसी मेकर बनकर के यहाँ बैठे हैं या पॉलिसी मेकिंग सजेशंस देने वाली एक संस्था बनकर के बैठे हैं और अभी भी हम सही रास्ते पे भारत को नहीं लेकर के आए, तो इनके अंदर एग्रेशंस आने शुरू हो जाते हैं। और इन सब चीजों का असर 1905 से लेकर के 1907 सात तक व्यापक रूप से दिखाई देता है। And the result is that कि 1907 में Congress स्प्लिट हो जाती है, और स्प्लिट होती है किसमें, गरम दल और नरम दल में, जिसको आप एक्सट्रीमिस्ट और मॉडरेट मॉडरेटर्स बोलते हैं। सो एट द बिगनिंग वो आप देख रहे हो कि ये मॉडरेटर्स हैं, बट आफ्टर कह सकते हैं इन टर्म्स ऑफ 1995 या nearly in the time of 1905 यहां पर एक्सट्रीमिस्ट जो है वो भी आने शुरू होते हैं। तो ये तो शुरुआत की चीज मैंने आपको बताई कि Congress किन परिस्थितियों में गठित हो रही है। वास्तविक रूप में Congress का गठन जो है वो भारत को ब्रिटिश नीतियों से आजादी दिलाने के लिए हुआ है, लेकिन बाद में ये सेंस क्लियर हो जाता है, इन राष्ट्रवादियों को ये सेंस क्लियर हो जाता है कि ये ऐसे मानने वाले नहीं है, इनकी पॉलिसीज नहीं बदलेंगी जब तक कि हम इनको यहां से भगा नहीं देंगे। सो ये ये भी एक शो करता है कि वास्तविक रूप में विदेशी कौन है। ऐसे तो देखा जाए तो जो इस्लामिक लोग यहाँ पर रूलर्स के रूप में आए तो वो भी विदेशी हो जाते हैं, पर उनको हम विदेशी इसलिए नहीं कहते हैं क्योंकि उनकी जो पॉलिसीज हैं वो धीरे धीरे करके वो इंडिया को मैच करने लगी है। It means they adopted, they accepted Indian culture. लेकिन यहां पर क्या हुआ कि ये उनको एक्सेप्ट नहीं कर पाए, बल्कि लूटिंग प्रोसीजर चालू रहा। तो जब ये क्लियर हो गया कि अब ये नहीं करना है, तब जाकर के Congress का एक नया रूप सामने आपको 1905 के बाद दिखाई देता है, यानी एक ऐसे राष्ट्रवादी जो अगेंस्ट ब्रिटिश रूल भी हैं और अगेंस्ट ब्रिटिशर्स भी हैं। नॉट ओनली दिस, कुछ ऐसे लोग भी थे जो ब्रिटिशर्स को यहाँ पे सपोर्ट करते थे, जिनको आप पूंजीवादी कह सकते हैं, कैपिटलिस्ट जो लोग थे इंडिया के ही जो थे, वो भी ब्रिटिशर्स को सपोर्ट करते थे, जैसे जमींदारी प्रथा को निभाने वाले लोग हैं तमाम तरीके के। तो अगेंस्ट उनके भी फिर इन इन लोगों ने एक्शंस लेना शुरू कर दिया। यानी कि इंटरनली अगर हम देखें, आंतरिक रूप से जो गुलामी का दौर है उसको भी यहां पे समाप्त करने की बात यहां पर करी जा रही है। तो क्लियरली हमको क्या समझ में आता है कि इस ये जो Indian National Congress है, as per the Indian demand जो है या एज पर इंडियन पॉलिटिक्स जो है वो समय समय पर चेंज होता रहा है। आफ्टर इंडिपेंडेंस उसका अलग तरीके का प्रोसीजर रहा, तो हम लोग उसके ऊपर चर्चा पूरी तरीके से करेंगे। तो ये पॉइंट आपको आई होप के समझ में आ गया होगा। चलिए अब हम चलते हैं एक एक करके तमाम सारे अध्यक्षों के बारे में जानने का प्रयास करते हैं। सबसे पहले जिस समय Indian National Congress एस्टैब्लिश किया गया, Indian National Congress एस्टैब्लिश किया गया, उस समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। उस समय भारत का वायसराय कौन था? वायसराय उस समय भारत का वायसराय था लॉर्ड डफरिन, ठीक है। कौन था? लॉर्ड डफरिन। लॉर्ड जो डफरिन है ये भारत का वायसराय है, ये चीज हम लोगों को ध्यान रखनी है, ठीक है। लॉर्ड डफरिन जो भारत के वायसराय हैं, उनके समय में Indian National Congress को एस्टैब्लिश किया गया था। किसके द्वारा एस्टैब्लिश किया गया था? ए ओ ह्यूम के द्वारा। किसके द्वारा? ए ओ ह्यूम, राइट, ठीक है। ए ओ ह्यूम के द्वारा एस्टैब्लिश किया गया था, ए ओ ह्यूम के द्वारा इनको एस्टैब्लिश किया गया। और ये मैंने आपको बताया कि इटावा के रिटायर्ड कलेक्टर थे, यानी ये क्या थे? रिटायर्ड आई ए, ये सिविल सर्वेंट थे, सिविल सर्वेंट थे, ठीक है। तो एक civil servant, retired civil servant, और इंडियंस भी इनकी सिविल सर्वेंट की पोजीशन का फायदा उठाना चाहते थे, उनके एक्सपीरियंस का फायदा उठाना चाहते थे, उनके ब्रिटिशर्स, ब्रिटिश होने का फायदा उठाना चाहते थे, तो ये एस्टैब्लिश किया गया था। इस तरीके से अगर देखा जाए तो एक साथ अगर हम, हम देखें तो एक साथ जो है ये इनका जो पहला सम्मेलन है, पहले सम्मेलन की अगर हम बात करें तो पहला जो सम्मेलन है, फर्स्ट कॉन्फ्रेंस जो है Congress की सम्मेलन, प्रथम जो सम्मेलन है, ये सम्मेलन आपको देखने को मिलता है 25 दिसंबर, 25 जो दिसंबर है, 25 दिसंबर 1885, स्वाभाविक सी बात है 1885 की मैं बात कर रहा हूं। ये वो दिन था जब पुणे में, जब पुणे में इस पर पहली कॉन्फ्रेंस होनी थी, लेकिन कुछ परिस्थितियों के कारण इसको ये डेट जो है वो कैंसिल कर दी गई। और इसके बाद ये 28 से लेकर के 28 से लेकर के 31 दिसंबर, 31 दिसंबर, दिसंबर 1985, सॉरी 1885 तक, 1885 तक इसकी पहली Congress की कॉन्फ्रेंस हुई थी। और ये कहाँ हुई थी? बॉम्बे में। कहाँ हुई? बॉम्बे। उस समय इसको बॉम्बे बोला जाता था, जिसे आजकल आप मुंबई बोलते हैं। तो आप मुंबई कह सकते हैं या फिर, या फिर आप इसे बॉम्बे कह सकते हैं। तो बॉम्बे में कहाँ हुई थी? एक संस्कृत पाठशाला थी, एक संस्कृत पाठशाला थी, संस्कृत पाठशाला, जिसका नाम था गोकुलदास तेजपाल, गोकुल दास तेजपाल। ये संस्कृत पाठशाला है जहां पे आपको ये जो Indian National Congress है इसका पहला सम्मेलन होते हुए दिखाई देता है, ठीक है। तो अब, अब बात ये आती है कि क्या इस समय ए ओ ह्यूम ने अध्यक्षता करी थी? तो यहां पर यह ध्यान रखने की बात है कि इसकी जो अध्यक्षता है वो ए ओ ह्यूम के द्वारा नहीं करी गई है। इसकी अध्यक्षता किन्होंने करी है? इसकी अध्यक्षता करी है, इसके जो अध्यक्ष थे, अगर उसको ध्यान रखना हो आपको तो उसके अध्यक्ष जो थे वो थे डब्ल्यू सी बनर्जी, ठीक है, या फिर आप इन्हें व्योमेश चंद्र बनर्जी के नाम से भी जान सकते हैं। तो व्योमेश चंद्र बनर्जी जो हैं, ये डब्ल्यू सी बनर्जी जो हैं, ये Congress के पहले अध्यक्ष हुए, जबकि Congress का एस्टैब्लिशमेंट जो है वो किसने किया है? वो किया है आपके।
ए ओ ह्यूम ने, राइट। यहां तक चीजें क्लियर हो जाती हैं। इसके बाद मैं कुछ उन इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजीज को यहां पर लिखने जा रहा हूं या फिर टाइम जो है उसको लिखने जा रहा हूं कि किस किस समय में कौन कौन से Congress के कार्यकर्ता, Congress के अध्यक्ष जो हैं वो कार्यकर्ता के रूप में सामने आते हैं और रिस्पेक्टिव वे में अगर देखा जाए तो कहां कहां उनके कॉन्फ्रेंसेस हुए और उसके जो इंपॉर्टेंट बातें हैं वो हम आपको याद दिलाते हैं, ठीक है। तो अठारह की बात हो गई, अठारह की बात हो गई, ये हुआ बॉम्बे में, ठीक है, ये हुआ बॉम्बे में। और डब्ल्यू सी बनर्जी जो हैं ये इसके क्या हो गए, ये आपको इसके अध्यक्ष के रूप में दिखाई देगा। इसके बाद अगले जो अध्यक्ष थे, स्वाभाविक सी बात है अगली जो कॉन्फ्रेंस हुई, अगली कॉन्फ्रेंस अठारह सौ छियासी में होती है, 1886 में होती है। 1886 में पहली जो कॉन्फ्रेंस है उसके बाद अगर हम देखें तो देखिए एक, एक चीज और हमें ध्यान रखनी है, डब्ल्यू सी जो बनर्जी थे, डब्ल्यू सी बनर्जी जो हैं ये अठारह में भी Congress के अध्यक्ष बने और इसके साथ साथ ये अठारह सौ बानवे में 1882, 1892 में भी इन्होंने अध्यक्षता करी है। तो यहां पर अगर हम देखें तो डब्ल्यू सी बनर्जी हैं, डब्ल्यू सी बनर्जी जिन्होंने आपको मैंने बताया कि अठारह और अठारह सौ बानवे ये दो बार इन्होंने Congress की कॉन्फ्रेंस जो है वो करी हुई थी, ठीक है। और दूसरी जो कॉन्फ्रेंस हुई थी उनकी, ये हुई थी इलाहाबाद में। ये कहां हुई थी? इलाहाबाद। तो दो चीजें आपको यहां पर क्लियर होगी, पहली उन्होंने करी बॉम्बे में यानी मुंबई में और दूसरी करी इलाहाबाद में। इसके बाद अगर हम अठारह की बात करते हैं तो अठारह और अठारह सौ तिरानवे, अठारह सौ छियासी और अठारह सौ तिरानवे ये दो समय में दादा भाई नौरोजी जो थे, ठीक है, दादा भाई दादा भाई नौरोजी, इन्होंने अध्यक्षता करी है, ठीक है। आपको ये समझ में आ गया, अठारह सौ छियासी में, 1886 में और अठारह सौ तिरासी में दादा भाई नौरोजी जी ने जो है इसकी अध्यक्षता करी थी। 1886 में जो उन्होंने अध्यक्षता करी वो करी कलकत्ता में, ठीक है, ये कहां करी? कलकत्ता में। अब यहां पे हमको ये ध्यान रखना है कि जो दादा भाई नौरोजी हैं ये कौन है? ये पारसी हैं, ये पारसी संप्रदाय से बिलोंग करते थे, पारसी थे। तो यहां पर एक बात हमको यहां पर ध्यान रखनी है कि आपसे कभी भी ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि पहले पारसी, Indian National Congress के पहले पारसी अध्यक्ष जो हैं, पर्शियन जो अध्यक्ष जो हैं वो कौन थे? तो पहले पारसी अध्यक्ष जो थे वो दादा भाई नौरोजी थे, ठीक, पहले पारसी अध्यक्ष। ये एक पॉइंट हमको यहां पर और ध्यान रखना है। क्लियर हो जाती है बात? ओके, अब हम यहां पर अगले अध्यक्ष की बात करेंगे या जो दूसरे अध्यक्ष रहे हैं, अगर हम उनके कालक्रम की अगर हम यहां जानने की बात करें, बहुत इंपॉर्टेंट है यहां पर। अठारह सौ सत्तासी में, देखिए अठारह सौ छियासी के बाद में अठारह सौ सत्तासी में अगली जो अध्यक्षता है ये करी गई है बदरुद्दीन तैयब जी द्वारा, बदरुद्दीन तैयब जी।
बदरुद्दीन तैयब जी। अब देखिए बदरुद्दीन तैयब जी ने जो अठारह सौ सत्तासी में अध्यक्षता करी है, वो अध्यक्षता करी गई मद्रास में। लेकिन यहां पर भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट हमारे पास में जुड़ गया और वो ये था कि इस इस अध्यक्षता में आप नाम जो देख रहे हैं वो नाम देख रहे हैं बदरुद्दीन तैयब जी, मुस्लिम नाम है, मुस्लिम संप्रदाय से बिलोंग करते हैं। तो यहां पर आपको ध्यान रखना है Indian National Congress जो है, Indian National Congress के पहले पहले मुस्लिम अध्यक्ष, मुस्लिम अध्यक्ष। तो आप देख सकते हैं इन सब चीजों से हमको यह भी समझ में आ रहा है कि Indian National Congress जो है ये पर्टिकुलरली किसी एक रिलीजन या किसी एक कम्युनिटी को रिप्रेजेंट नहीं कर रही है, बल्कि सभी कम्युनिटीज रिप्रेजेंट हो रही हैं। यहाँ पर डब्ल्यू सी बनर्जी हैं, आप देख सकते हैं वो बनर्जी हैं, बंगाल से हैं। आ, उसके अलावा आपने देखा कि इसमें एक पारसी संप्रदाय का भी रिप्रेजेंटेशन हो रहा है एज अ प्रेसिडेंट। उसके बाद आप मुस्लिम प्रेसिडेंट भी यहाँ पर देख रहे हैं, ठीक है। इसके अलावा इतना ही नहीं, आपको यहाँ पर विदेशियों के भी नाम आपको ध्यान रखने होंगे। 1888 में यानी अगले ही साल जॉर्ज यूले जो हैं, जॉर्ज यूले या यूले, कहीं कहीं ऐसे प्रोनाउंसिएशन इसका अलग अलग रहता है, तो ये इनके बारे में भी आप जान सकते हैं। ये पहले यूरोपीय थे, पहले यूरोपीय पहले यूरोपीय प्रेसिडेंट आप इन्हें कह सकते हैं, या फिर ये कह सकते हैं पहले ब्रिटिश, पहले ब्रिटिश प्रेसिडेंट अध्यक्ष। अब यहां से आपसे कंफ्यूजिंग क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में। बाय the way आपसे यही पूछ लिया जाए कि Indian National Congress के पहले यूरोपीय अध्यक्ष कौन थे, तो ऑप्शन में हो सकता है आपको एओ ह्यूम भी दिया हो, बट यहां ध्यान रखना है कि A O Hume was the one of the founder member of Indian National Congress, in fact leading founder members थे वो, फाउंडर मेंबर थे वो, बट वो अध्यक्ष नहीं थी, उनके समय में अध्यक्षता डब्ल्यू सी बनर्जी ने करी थी। सो, इस प्रकार से पहले यूरोपीय या फिर पहले ब्रिटिश की बात करी जाएगी तो अध्यक्ष कौन होंगे, वो जॉर्ज यूले होंगे, ठीक है। तो जॉर्ज यूले तक हमको यहाँ पर बात समझ में आ जाती है अच्छी तरीके से। इसके बाद आगे अगर आप देखोगे तो यहाँ पर कुछ नाम हमको ध्यान रखने हैं। अगर हम जॉर्ज यूले की बात करते हैं तो ये विदेशी के रूप में भी गिने जाएंगे, तो एक विदेशी आपको यहाँ पर नाम मिल गए, कुछ और विदेशियों के भी नाम हमको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। जैसे 1889 की बात करते हैं तो 1889 और एटीन, 1910 दो ऐसे साल हैं जिसमें विलियम वेवर्ड जो हैं उन्होंने उन्होंने अध्यक्षता करी है। कब कब करी है मैं यहां पर लिख दे रहा हूं, 1889 में और 1910 में। किसने करी है? विलियम वेडरबर्न, विलियम वेडबर्न, वेडब वेडबर्न या वेडबर्न ऐसे करके लिखा जाता है, आप यहां पर नाम इस तरीके से लिख सकते हैं। तो वेडरबर्न जो है, वेडरबर्न ये ये भी विदेशी हैं, ये भी यूरोपीय हैं, ठीक है। तो ये एक और यूरोपीय हैं जिन्होंने यहां पर अध्यक्षता करी है, और इनकी जो अध्यक्षता रही है, अगर अगर हम 1889 की बात करते हैं तो इन्होंने बॉम्बे में प्रेसिडेंसी करी थी, बॉम्बे में प्रेसिड किया था बॉम्बे, और उसके बाद इलाहाबाद, इलाहाबाद, अब यहां पर इलाहाबाद मैं क्यों लिख रहा हूं, क्योंकि उस समय उसको इलाहाबाद के नाम से ही जाना जाता था। आप इसे प्रयागराज भी समझ सकते हैं, ठीक है, तो एक ही बात है, प्रयागराज कह लीजिए, इलाहाबाद कह लीजिए, एक ही बात है। अब ये कुछ इंपॉर्टेंट नाम थे जो मैंने आपको बताए। इसके अलावा अठारह सौ नब्बे में, 1890 में फिरोज शाह मेहता अध्यक्ष बने, फिरोज शाह मेहता, ये इन्होंने अध्यक्षता करी। 1890 के बाद अगर आप देखोगे, इन्होंने कलकत्ता में अध्यक्षता करी थी भाई। कहां पे? कलकत्ता जो अधिवेशन है उसकी अध्यक्षता इन्होंने करी है। 1890 तक का इतिहास मैंने आपको यहां पर लिखा, आप एक उसको रिवाइज कर सकते हैं, नोट डाउन कर सकते हैं, समझ सकते हैं। अब यहां पर एक और नाम हमको देखने को मिलेगा eighteen hundred, 1894 में, 1894 में, और ये नाम भी इंपॉर्टेंट हो जाता है हमारे लिए। क्यों? 1894 में अल्फ्रेड वेब जो थे उन्होंने अध्यक्षता करी थी और ये अध्यक्षता मद्रास में करी गई थी। किसने करी? अल्फ्रेड, अल्फ्रेड वेब। और अल्फ्रेड वेब की जो अध्यक्षता है ये मद्रास की है। और इस प्रकार से अगर हम देखें तो ये एक और व्यक्ति हमको यहां पर मिल जाते हैं, जैसे कि यहां पर देखिए एक विदेशी का नाम आपको देखने को मिल रहा है, इसके अलावा विलियम वेबर्डन बर्न का नाम आपको देखने को मिल रहा है, और फिर एक नाम देखने को मिल रहा है अल्फ्रेड वेब का। तो तीन अभी तक आपको विदेशी यहां पर मिल गए हैं। इसके आधार पर आप लास्ट में कंपाइल कर सकते हो कि कितने विदेशी लोग यहां पर, अ, इंपॉर्टेंटली जो है वो रहे थे जिन्होंने अध्यक्षता करी थी किसकी, Indian National Congress की। ठीक है, अब हम बात करें अगले कुछ ल-, नामों की। अगर हम कुछ और नामों की बात करते हैं, यहां पे कहां तक हो गया है, 1894 तक। ठीक है, 1894 तक हमने यहाँ पे सारा इतिहास देखा। इसके बाद 1895 में और 1902 में, 1895 में, 1895 और 1902, ये दो साल ऐसे हैं, ये दो साल ऐसे हैं जिसमें सत्येंद्र नाथ बनर्जी जी ने ये अध्यक्षता करी थी। ठीक है, सत्येंद्र नाथ बनर्जी, सत्येंद्र नाथ बनर्जी ये अध्यक्ष रहे थे। ठीक है, S N Banerjee, S N Banerjee जो हैं ये आपको अध्यक्षता करते हुए दिखाई देते हैं। और दो बार मैंने बताया, तो दो बार जब दिखाई दे रहे हैं तो पहली बार अठारह सौ पंचानवे की जब बात करेंगे तो इन्होंने पूना में अध्यक्षता करी थी। कहां पे अध्यक्षता करी थी? 1895 में इन्होंने पूना की अध्यक्षता करी। इसके बाद 1902 में अध्यक्षता जो है वो इलाहाबाद में हुई है। इलाहाबाद, आप देख सकते हैं इलाहाबाद में कई बार अध्यक्षता जो है यहां पर हो रही है। अब कुछ पॉइंट्स यहां पर मैं अभी तक के लिए कंपाइल कर देता हूं, जैसे कि, जैसे कि जरा देखिए किन किन लोगों ने Congress की दो बार प्रोसीड किया है। अगर हम इस पे नाम पे ध्यान देंगे तो एक नाम आपका यहां पर डब्ल्यू सी बनर्जी का आ रहा है, एक नाम आप देख सकते हैं डब्ल्यू सी बनर्जी है एक। दूसरा नाम आप यहां पर देखेंगे, दूसरा नाम आप देखेंगे दादा भाई नौरोजी, इन्होंने भी दो बार अध्यक्षता करी। दादा भाई, दादा भाई इन्होंने भी दो बार अध्यक्षता करी है। और देख सकते हैं आप 1886 और 1893, 1886 और 1893 इन्होंने दो बार अध्यक्षता करी है। इसके अलावा एक नाम हमको यहां पर और देखने को मिला था 1889 और 1910, तीसरा नाम, तीसरा नाम था विलियम वेडबर्न, ठीक है। ये 1889 और 1800 1910 इस इस दो वर्षों में इन्होंने अध्यक्षता करी थी। तो तीन नाम यहां पर अभी तक आपके सामने हो चुके हैं और एक नाम हमने यहां पर आपको लिखा सत्येंद्र नाथ बनर्जी, अठारह सौ पंचानवे उन्नीस सौ दो, ठीक है, अठारह सौ पंचानवे उन्नीस सौ दो, इसमें किसका नाम आएगा? सत्येंद्र नाथ बनर्जी जी का, बनर्जी। तो ये चौथा नाम आपके सामने जुड़ गया। और भी नाम हम यहां पर जोड़ते चलेंगे, लेकिन अभी आप देख सकते हो यहां पर इतने नाम मैंने आपके लिए बता दिए। अब अगली अध्यक्षता की जब हम बात करेंगे तो इनको राष्ट्रगुरु भी कहा जाता है, सत्येंद्रनाथ बनर्जी को राष्ट्रगुरु। अगली अध्यक्षता की जब हम बात करेंगे अठारह सौ छियासी की अगर हम बात करते हैं तो अठारह सौ छियासी में कौन आया है? 1886 में रहमतुल्ला, रहमत रहमतुल्ला रहमतुल्ला एम सयानी, एम सयानी, इन्होंने जो है अध्यक्षता करी है। अब इनकी अध्यक्षता की अगर हम बात करते हैं तो ये प्रारंभिक जो Indian National Congress है, Indian National Congress, Indian National Congress के स्थापनाकर्ता स्थापनाकर्ता में से एक थे। यानी कि जो अठारह सौ पचासी में Indian National Congress स्टैब्लिश हुई है उनको जो है इन्होंने स्टैब्लिश किया था, उसमें इन्होंने पार्टिसिपेट किया था। हालांकि ये जो एम रहमतुल्लाह हैं ये आगा खां के फॉलोअर थे, आगा खां के। आगा खां वही हैं जिन्होंने 1906 में मुस्लिम लीग का एस्टैब्लिशमेंट किया था। अब रहमतुल्लाह के द्वारा जो अध्यक्षता करी गई थी ये करी गई थी कलकत्ता में। ये कहां करी गई थी? कलकत्ता, ठीक है। तो ये एक और मुस्लिम हमको यहां पर देखने को मिल रहे हैं जिन्होंने सेकंड मुस्लिम कह सकते हैं कि अध्यक्ष के रूप में हमको यहां पर देखने को दिखाई दे रहे हैं। इसके अलावा अगला नाम जो देखने को मिलेगा वो अठारह सौ सत्तासी में आ, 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 शंकरन का नाम आएगा, ठीक है। तो अठारह सौ सत्तासी सी शंकरन, अठारह सौ सत्तासी सी शंकरन, ठीक है। सी शंकरन नायर जो थे उन्होंने अमरावती में इसकी स्थापना अध्यक्षता करी थी। अमरावती, ये एक वकील थे, अमरावती में उन्होंने अध्यक्षता करी थी अठारह सौ सत्तासी में। उसके बाद अठारह सौ सत्तानवे, यहां पर एक नाम जो है ये छियासी नहीं है भाई, 1886 तो पहले ही हो चुका, ये थोड़ा सा गलती हुई है, इसको मैं सही कर देता हूं, कोई बात नहीं है। यहां पर हम इसको लिखेंगे और यहां पर ये सत्तानवे है, ठीक है। ये क्या है? अठारह सौ छियानवे, अठारह सौ सत्तानवे, पंचानवे के बाद छियानवे और सत्तानवे, ठीक है। अब अठारह सौ, अठारह सौ जो अट्ठानवे है, 1898 जो है, इसमें आनंद मोहन बोस जो है, आनंद मोहन बोस, इन्होंने अध्यक्षता करी थी। और आनंद मोहन बोस की जो अध्यक्षता है, ये एक बैरिस्टर थे, ये एक बैरिस्टर थे, बैरिस्टर, और इनकी जो अध्यक्षता हुई थी वो मद्रास में हुई थी, तो इन्होंने मद्रास अध्यक्षता में पार्टिसिपेट किया है। तो सत्येंद्र नाथ बनर्जी तक हमने दो नाम यहां पर अपडेट कर दिए थे, ठीक है, ओके, हो गया यहां तक। अगले हम अध्यक्ष की बात करेंगे, अठारह सौ अट्ठानवे तक ये सारे नाम आपको दिख गए। अगली अध्यक्षता जो है हमको देखने को मिलेगी 1899 में, और 1899 में जो अध्यक्षता करी है ये आ, आ, एक साउथ इंडियन है जिनका नाम है रमेश चंदेरू दत्तू, ठीक है, उन्होंने अध्यक्षता करी है, रमेश चंदेरू दत्तू, और इन्होंने लखनऊ में, लखनऊ में अध्यक्षता करी है इसकी। Congress की जो अध्यक्षता करी है कहां करी है? लखनऊ में करी है। और इंपॉर्टेंट बात यहां पर यह है कि इनकी अध्यक्ष, इनकी अध्यक्षता के समय में एक इंपॉर्टेंट बात हमको ये ध्यान रखनी है कि रमेश चंद्र दत्तू जो हैं ये मतलब कई सारी चीजें इनको, इनके स्वभाव में जानी जाती हैं। ये एक अच्छे लेखक भी थे, ये एक बहुत ही अच्छे अनुवादक हैं, वास्तविक रूप में अगर देखा जाए तो ये बैरिस्टर भी हैं, सिविल सर्वेंट थे ये, सिविल सर्वेंट मतलब ये भी एक प्रकार से नागरिक जो सर्वेंट होते हैं वो सिविल सर्वेंट, ये भी एक प्रकार से सिविल सर्वेंट थे। इसके अलावा बहुत अच्छे अनुवादक थे और इन्होंने महाभारत और रामायण का अनुवाद भी किया था। महाभारत, महाभारत और रामायण, इस तरीके के ग्रंथों का इन्होंने अनुवाद भी किया है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट बात हमको यहाँ पर ध्यान रखनी है। इसके बाद अगर हम अगले नाम को देखेंगे तो सन 1900 की बात आएगी, हंड्रेड, नाइनटीन हंड्रेड की बात आएगी। अब ये बीसवीं शताब्दी जो है उस उन्नीसवीं शताब्दी जो है उसका अंतिम वर्ष है। इसके बाद हम बीसवीं शताब्दी में कदम रख देंगे। श्री नारायण गणेश, ठीक है, तो श्री नारायण गणेश जो है इन्होंने लाहौर में अध्यक्षता करी थी, ठीक, हिंदू रिफॉर्मर थे ये श्री नारायण। श्री नारायण जो है ये इन्होंने लाहौर में अध्यक्षता करी थी और ये एक प्रकार से हिंदू रिफॉर्मर थे। क्या थे ये? हिंदू रिफॉर्मर, यानी हिंदू सुधारवादी थे ये, ठीक है। तो हिंदू रिफॉर्मर के तौर पर इनको जाना जाता है। बॉम्बे जो हाईकोर्ट थी उसकी पीठ के सदस्य के रूप में भी इनको जाना जाता है और 1910 में इनको नाइट की उपाधि दी गई थी, ठीक। चलिए ये तो समय आ गया, लेकिन अब जो समय आ रहा है उसके बारे में आपको बताऊं तो 1905 में चलते हैं, 1905 में। बीच में कुछ और भी अध्यक्ष हुए लेकिन उतने इंपॉर्टेंट नहीं है वो। 1905 में अध्यक्षता की हम बात करेंगे जो कि बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगी, और ये अध्यक्षता करी है गोपाल कृष्ण गोखले जी ने, बहुत ही महत्वपूर्ण, बहुत ही इंपॉर्टेंट। और 1905 में गोपाल कृष्ण गोखले जी ने जो अध्यक्षता करी है, ये अध्यक्षता करी है बनारस में, बनारस। और यही वो अध्यक्षता थी जिसमें गरम दल और नरम दल का जो भेदभाव था वो तेजी से, बहुत ज्यादा तेजी से दिखाई देना शुरू हो गया। मैं आपको बता दूं गोपाल कृष्ण गोखले जी जो हैं ये नरम दल से हैं, ये नरम दल से हैं, ठीक है। गोपाल कृष्ण गोखले जी जो है वो नरम दल से हैं। और गांधी जी जो थे जब भारत आए तो जीके गोखले के प्रभाव में आए थे, और मैंने आपको बताया कि आ, किस प्रकार से वो उनके प्रभाव में थे, आगे चल करके इन्होंने जो आंदोलन भारत में चलाए हैं उसके उसके ऊपर भी इनका काफी ज्यादा असर था। तो गांधी जी जो है वो गोखले के प्रभाव में आकर के, गोखले वाला जो ग्रुप था उसमें आकर के जुड़ गए थे। इसके बाद 1907 का जो इंपॉर्टेंट कह सकते हैं अधिवेशन है, ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। 1907 में रास बिहारी बोस जी ने सूरत में अधिवेशन किया। रास बिहारी बोस, इन्होंने सूरत में अधिवेशन किया। कहां पे अधिवेशन किया ये? सूरत। सूरत सेशन इसको कहा जाता है। सूरत सेशन, सूरत में सेशन किया या सूरत में कॉन्फ्रेंस हुआ था। इसके अलावा इनका 1908 में भी एक अधिवेशन हुआ है, 1908 में मद्रास में। कहां पर हुआ? मद्रास में 1908 में एक अधिवेशन उन्होंने किया हुआ है। तो रास बिहारी बोस का जो सूरत सेशन है वो क्यों इंपॉर्टेंट है? वो इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि यही वो सेशन है जिसमें Congress जो है, Congress विभाजित हुई है। Congress क्या हुई है? विभाजित हुई है। किसमें? गरम दल और नरम दल के रूप में। अब ये गरम दल और नरम दल के रूप में, यानी कि एक्सट्रीमिस्ट और मॉडरेटर्स के रूप में डिवाइड क्यों हुए हैं, इसके बारे में लेक्चर की शुरुआत मैंने आपको बताया। Congress के विभाजन को लेकर के काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट यहां पर आ जाता है आपके लिए। इसके बाद 1909 में, 1909 में 1900, तो एक नाम हमको यहां पर और 7-8 वाला रास बिहारी बोस, एक नाम हमको यहां पर और अपडेट कर देना चाहिए, रास बिहारी बोस, पांचवा रास बिहारी बोस 1907 1908, ये दो अधिवेशन जो है इन्होंने भी Congress की दोबारा अध्यक्षता यहां पर कर ली। तो हमको ये भी देखना है कि कौन लोग कौन लोग हैं जो Congress की दोबारा अध्यक्षता कर रहे हैं। अगर हम इसके आगे की बात करते हैं तो 1909 में आ, मदन मोहन मालवीय जी जो हैं, जिनको महामना भी कहा जाता है और महामना की उपाधि उनको रविन्द्रनाथ टैगोर जी ने दी थी, तो महामना जी जिनको कहा जाता है उन्होंने अध्यक्षता करी है 1909 में। किसने करी है? मदन मोहन मालवीय जी ने। तो इनका जो है मदन मोहन मोहन मालवीय, ठीक है, इनको महामना भी कहा जाता है। और मैंने बताया कि महामना किन्होंने कहा है? रविन्द्रनाथ टैगोर ने। रविंद्रनाथ जो टैगोर हैं उन्होंने इनको महामना की उपाधि दी थी। तो इन्होंने ये जो अधिवेशन किया है 1909 में, ये अधिवेशन किया है लाहौर में। कहां किया है? लाहौर। ये हमको ध्यान रखना है। इसके अलावा एक सेशन इनका और रहा है 1918 में। 1918 में इन्होंने दिल्ली में अधिवेशन किया था। दिल्ली, दिल्ली 1918। तो आपको दुगना समय याद रखना, 1909 में पहला, 1918 में दूसरा अधिवेशन इनका हुआ था। महामना मदन मोहन मालवीय थे जिन्होंने बीएचयू को स्टैब्लिश किया, बनारस हिंदू जो विश्वविद्यालय है उसको स्टैब्लिश करने में इनका नाम आता है। तो एक नाम हम यहां पर चल करके और अपडेट कर देंगे मदन मोहन मालवीय जी के नाम से, ठीक है। एक नाम यहां पर हम और अपडेट कर देंगे, छठवां नाम मदन मोहन मदन मोहन मालवीय, ठीक है। 1909 और 1918 ये अधिवेशन हमको और देखने को मिल जाता है महामना जी का।
ठीक है, तो 1909 का अधिवेशन हमको यहां पर देखने को मिला। 1909 से 1918 तक इन्होंने अधिवेशन किया है। इसके अलावा इनको मरणोपरांत जो है वो भारत रत्न भी आपको मिला था। आपको बताना है कि इनको भारत रत्न कब मिला, ठीक है, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा। इसके अलावा अगला जो हमको डेट याद रखनी है वो है 1914 का। 1914 में भूपेंद्र नाथ बोस, भूपेंद्र नाथ बोस, इन्होंने अध्यक्षता करी है। भूपेंद्र नाथ बोस जी ने 1914 में अध्यक्षता करी है, कहां की? मद्रास की, मद्रास की अध्यक्षता। मद्रास अधिवेशन में अध्यक्ष जो है वो भूपेंद्र नाथ बोस जी रहे थे। ये पहले प्रेसिडेंट थे, ये पहले प्रेसिडेंट थे जो मोहन बागान एसी के भी, मोहन मतलब मोहन बागान एसी के पहले अध्यक्ष थे। मोहन बागान, मोहन बागान एसी के पहले अध्यक्ष। तो हमको इनके बारे में ये एक एक्स्ट्रा पॉइंट जो है वो थोड़ा सा ध्यान रखना है। तो 1914 में इन्होंने अध्यक्षता करी है मद्रास सेशन की, मद्रास अधिवेशन की। 1915 में बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम हमको ध्यान रखना है और इन्होंने बॉम्बे में अध्यक्षता करी है 1915 में। 1915 का जो बॉम्बे अधिवेशन है वो भी हमको ध्यान रखना है, क्योंकि जिस व्यक्ति का नाम यहां पर लिखा जाएगा वो है लॉर्ड सत्येंद्र प्रसन्न सिन्हा। क्या कौन है? इनको लॉर्ड की उपाधि दी गई थी, सत्येंद्र प्रसन्न सिन्हा। इन्हीं को आप एसपी सिन्हा कह सकते हैं, ठीक है। तो ये एसपी सिन्हा, लॉर्ड सत्येंद्र प्रसन्न सिन्हा जो हैं, ये आप लोगों को इतिहास में जरूर आप लोगों ने पढ़ा होगा। इनको नाइट की उपाधि दी गई थी और आ, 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 जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट है 1919 का, उसको लाने के लिए जो बिल पेश किया गया था वो इनके द्वारा पेश करवाया गया था, या उसके ये पक्षधर थे एक तरीके से कहा जा सकता है। इनको नाइट की उपाधि दी थी। और सबसे इंपॉर्टेंट बात जो हमको ध्यान रखना है वो है ब्रिटिश हाउस ऑफ लॉर्ड्स में, ब्रिटिश हाउस ऑफ लॉर्ड्स के पहले भारतीय हैं, ब्रिटिश हाउस ऑफ लॉर्ड्स के पहले भारतीय, वहां पहुंचने वाले पहले भारतीय। तो ये भी हमको यहां पर ध्यान रखना है, फर्स्ट इंडियन है जो ब्रिटिश हाउस ऑफ लॉर्ड्स में पहुंचे हुए थे। 1919 का जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट है, जिसे जिसे आप जो है अलग अलग नामों से भी जानते हैं, आपको 1909 और 1919 में सुधार आंदोलन यहाँ पर देखने को मिले थे। तो 1919 में जो सुधार के लिए जो बिल लाने का काम था उसके लिए इन्होंने बिल जो है वो लेकर के आए, इनके समय में बिल लाया गया था। तो बॉम्बे 1915 ये हमको ध्यान रखना है। Lord Satyendra Prasanna Sinha British House of Commons, British House of Lords के जो है ये भारतीय सदस्य थे, पहले भारतीय थे जो इन्होंने किया था, और ये बॉम्बे में इन्होंने अध्यक्षता करी थी 1915 में, ठीक है। चलिए अब 1915 के बाद चलते हैं 1916 में। बहुत ही इंपॉर्टेंट एक नाम यहां पर और आएगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, 1916। 1916 में एमसी मजूमदार, एमसी मजूमदार ये अध्यक्ष थे।
नहीं नहीं, एसी मजूमदार, एसी अंबिका चरण मजूमदार। तो आप यहाँ पे अंबिका चरण ही लिख दीजिए सीधा, ठीक है, पूरा नाम हम यहाँ पर लिख देते हैं अंबिका चरण मजूमदार, अंबिका चरण मजूमदार। अंबिका चरण मजूमदार जो है वो इसके अध्यक्ष थे 1916 में। और 1916 का जो ये अध्यक्षता है इसको हम लोग बोलते हैं लखनऊ, लखनऊ अध्यक्ष, लखनऊ में ये अध्यक्षता करी थी। और ये लखनऊ पैक्ट के नाम से भी जाना जाता है। यही इस इसी चीज को हम लोग, इसको हम लोग लखनऊ पैक्ट के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, पैक्ट के नाम से। तो लखनऊ पैक्ट, पूना समझौता किस चीज के, माफ कीजिएगा, लखनऊ समझौता किस चीज के लिए फेमस है? लखनऊ समझौता जो है वो फेमस है आपका नंबर एक तो, नंबर एक तो इसमें मुस्लिम लीग जो थी वो Indian National Congress से, Indian National Congress से मिल गई, यानी कि यहाँ पर जोड़ जो है शुरू हुआ। आपको मालूम है कि 1906 में Congress से अलग हो गई थी मुस्लिम लीग। और साथ ही साथ दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट यहां पर आपको ध्यान रखना है कि जो गरम दल और नरम दल था, गरम दल और नरम दल, गरम दल और जो नरम दल है इसका भी एकीकरण हुआ, एकीकरण, एकीकरण, तो एकीकरण इसका भी और इसका भी, दोनों का एकीकरण यहां पर हुआ था, एक साथ एक मंच पर आकर के काम करना शुरू कर दिया गया था, ठीक है। तो 1916 में ये आपको लखनऊ समझौता है जो कि बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, जो ध्यान रखना चाहिए, ठीक है। चलिए अगला 1916 के बाद आगे बढ़ते हैं 1917 में। 1917 ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि इसकी अध्यक्षता करी थी एनी बेसेंट ने। एनी बेसेंट, एनी बेसेंट विदेशी हैं लेकिन महिला हैं। एनी बेसेंट विदेशी हैं किंतु क्या है? महिला है। तो यहां पर हमको क्या ध्यान रखना है, 1917 में एनी बेसेंट ने कलकत्ता में अधिवेशन किया था। कहां पर? कलकत्ता। और इनके बारे में हमको जिस पॉइंट को ध्यान रखना है वो पॉइंट है Indian National Congress की पहली महिला अध्यक्षा। एक तो क्वेश्चन ये बन सकता है। दूसरा, Indian National Congress की पहली विदेशी महिला अध्यक्ष था। तो पहली महिला अध्यक्षा हो चाहे पहली विदेशी महिला अध्यक्षा हो, एक ही नाम यहां पर आएगा और वो कौन है? ये आपकी एनी बेसेंट है। ये आपको मालूम है कि एनी बेसेंट जो है वो होम रूल लीग लेकर के आई थी, होम रूल, और इन्होंने न्यू इंडिया और कॉमनवील ये दो पत्रिकाएं भी लॉन्च करी थी, ठीक है। एनी बेसेंट का नाम आपको यहां पर ध्यान रखना है। ये कौन सा अधिवेशन है इनका? इनका है कलकत्ता अधिवेशन, ठीक, इनका है कलकत्ता अधिवेशन, ठीक। ये पॉइंट हमको ध्यान हो गया। अब हम चलेंगे अगले आ, अगले नेक्स्ट जो हमारा होने वाला है। अब जरा देखिए यहां पर हमको एक चीज और ध्यान रखनी है, 1918 का अधिवेशन, 1918 का अधिवेशन, 1918 का अधिवेशन जो है ये किया गया है सैयद हसन इमाम के द्वारा। किसके द्वारा किया गया है? सैयद हसन इमाम के द्वारा। यहां पे नाम लिखता हूं सैयद हसन इमाम, ये इमाम साहब थे और ये एक स्पेशल सेशन था, यानी कि इसको विशेष तौर पर बुलाया गया था। ये एक स्पेशल सेशन था जो कि बॉम्बे में हुआ था। कहां पे हुआ? बॉम्बे में अठारह सौ, उन्नीस सौ अठारह में। 1918 का ये जो स्पेशल सेशन है ये किस प्रयो, प्रयोजनार्थ जो है वो बुलाया गया था, अगर हम उसके ऊपर ध्यान दें तो जो मॉन्टेग्यू चैम्सफोर्ड रिफॉर्म है, मॉन्टेग्यू चैम्सफोर्ड जो रिफॉर्म है जो कि आपको मालूम है 1919 में आया, ठीक है, मॉन्टेग्यू चैम्सफोर्ड रिफॉर्म ये काफी विवादित रहा था। इस ये इसी दौरान इसी इसी अध्यक्षता के दौरान जो है मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म जो है वो भारत में आता है, इन्हीं की अध्यक्षता के दौरान, और इसी पर चर्चा करने के लिए विशेष रूप से स्पेशल सेशन जो है ये बुलाया गया था। इसके अलावा खिलाफत आंदोलन में भी ये थे। इसके अलावा ये खिलाफ खिलाफत जो आंदोलन है उसमें भी ये एक्टिविस्ट के रूप में थे, खिलाफत आंदोलन, ठीक है, जो आगे चल करके गांधी जी के आंदोलन के साथ मर्ज हो गया था। तो 1918 का यह अधिवेशन भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके अलावा बात करेंगे हम 1919 की, 1919। 1919 में एक बहुत ही महत्वपूर्ण नाम आएगा जो कि है मोतीलाल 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 नेहरू हैं भाई, पूरा नाम मत बोल लेना, तो मोतीलाल नेहरू हैं। और मोतीलाल नेहरू ने अध्यक्षता करी थी अमृतसर में, अमृतसर। इसके अलावा इनका एक अध्यक्षता 1928 में भी हुआ था, 1928 में भी इन्होंने कलकत्ता में एक सेशन लिया था, कलकत्ता। तो कलकत्ता अधिवेशन 1928 और 1919 का अमृतसर अधिवेशन, ये दोनों की अध्यक्षता जो है किन्होंने करी है? मोतीलाल नेहरू जी ने करी है। और आपको मालूम है कि मोतीलाल नेहरू जो है वो असहयोग आंदोलन, असहयोग आंदोलन में रहे थे। इसके अलावा जो आपका स्वराज पार्टी है, स्वराज पार्टी उसके एस्टेब्लिशर्स में से एक थे। असहयोग आंदोलन के बाद स्वराज पार्टी बनी थी, आपको मालूम है। और आगे चल करके नॉन कॉपरेशन मूवमेंट चला था, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट जो चला था, ठीक है, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, ये इस मूवमेंट में भी एक्टिविस्ट के रूप में कार्य कर चुके थे। और आपको मालूम है कि इन्हीं के बेटे थे जिनका नाम था जवाहरलाल नेहरू। तो यहां तक की बात हो सकता है आपको समझ में आई हो, लेकिन हमको एक पॉइंट यहां पर ऐड करना है और वो क्या है कि दो अध्यक्ष, दो बार के अध्यक्ष यहां पर एक और हमको मिल गए, 1919 और 1928 में इन्होंने अध्यक्षता करी है। किन्होंने? मोतीलाल नेहरू ने। तो एक नाम हमको यहां पर और लिखना है, एक नाम हमको और लिखना है, मोतीलाल नेहरू, 1919 की और 1928 की अध्यक्षता जो है वो इन्होंने करी है, मोतीलाल नेहरू जी ने। ठीक है, ये बात हमको यहां तक समझ में आ जाती है, हाँ या नहीं? इसके आगे चलेंगे और 1920 में, 1920 में, 1920 में एक अध्यक्षता हमको देखने को मिलेगी लाला लाजपत राय जी के द्वारा। लाला लाजपत राय। आपको मालूम है कि इन्होंने बहुत विशेष रूप से अगर देखा जाए तो साइमन कमीशन का बहुत पुरजोर विरोध किया था इन्होंने। कलकत्ता का अधिवेशन इन्होंने किया है, कलकत्ता, कलकत्ता अधिवेशन, और पंजाब केसरी के नाम से इनको जाना जाता है, पंजाब केसरी। तो पंजाब केसरी लाल लाजपत राय जो है वो भी Congress के एक बार अध्यक्ष रहे थे। कितना ब्रिलियंट कह सकते हैं कि कितना जोरदार तरीके का अगर हम देखें तो पूरा जो वो रहा है Congress के जो महान कह सकते हैं चिंतक इसमें थे। आप कितने महान महान लोगों के नाम यहाँ पर सुनने ला पाते हैं। और ये वही हैं जिनको आपको मालूम है कि जब साइमन कमीशन भारत आया था, साइमन कमीशन, और जब साइमन कमीशन लाहौर पहुंचा था 1928 में, तो उसका विरोध करते हुए इनको, इनके ऊपर काफी ज्यादा चोट लगी थी और उसके बाद उनकी मृत्यु हो गई थी। इसके बाद 1920 में ही एक स्पेशल सेशन बुलाया गया। 1920 में ही एक स्पेशल सेशन हुआ, स्पेशल, स्पेशल सेशन हुआ, विशेष आयोजन यहां पर किया गया। और इसमें एक नाम आपको बहुत इंपॉर्टेंट रूप से ध्यान रखना है, अट्ठा 1920 में जो नाम यहां पर आ रहा है वो आ रहा है विजय राव माधवाचारी, ठीक है, या विजय माधवाचारी या विजय रा, राव माधवाचारी, ऐसा कुछ नाम है। नागपुर सेशन नागपुर में हुआ था, नागपुर, नागपुर सेशन है विजय राव माधवाचारी, इनके द्वारा ये अध्यक्षता जो है करी गई थी, ठीक। उसके बाद आप चाहें तो इसको ना भी नोट करें तो चलेगा। 1921 में एक सेशन आया, 1921 में एक नाम यहां पर आएगा हकीम अजमल खान, ठीक है, क्या नाम आएगा? हकीम, हकीम साहब थे ये, अजमल, अजमल खान। हकीम अजमल खान जो है ये अध्यक्ष रहे थे किसके? Congress के। 1921 में Congress के अध्यक्ष जो हैं वो हकीम अजमल खान हैं और इन्होंने अध्यक्षता करी है, इन्होंने अध्यक्षता करी है अहमदाबाद में। कहां पर करी है? अहमदा, अहमदाबाद। लेकिन इनका नाम जो है फेमस है, मालूम है किस चीज के लिए? इनका नाम जो है किस चीज के लिए फेमस है? दिल्ली में, दिल्ली में आपने एक कॉलेज का नाम सुना होगा, जामिया मिलिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी, जामिया मिलिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी, इसको स्टैब्लिश करने में इनका महत्वपूर्ण योगदान था, ठीक है। तो एक तो ये नाम हमको ध्यान रखना है। इसके अलावा ये एक ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने आयुर्वेद और यूनानी जो चिकित्सा पद्धति है उस पर आधारित एक मेडिकल कॉलेज भी स्टैब्लिश करवाया था। इसके अलावा ये एकमात्र ऐसे व्यक्ति हैं जो कि, ये एकमात्र ऐसे व्यक्ति हैं जो कि आपको ध्यान रखना है, Indian National Congress हो, Indian National Congress हो या फिर मुस्लिम लीग हो या फिर खिलाफत जो कमेटी थी, खिलाफत कमेटी, खिलाफत कमेटी, इन तीनों में ये आप एकमात्र ऐसे व्यक्ति हैं जिन्होंने इन तीनों की अध्यक्षता करी है। मतलब मुस्लिम लीग में भी अध्यक्ष रहे थे, इसके अलावा Indian National Congress में तो हमने आपको दिखाया ही कि 1921 में अध्यक्ष हैं, और इसके अलावा जो ऑल इंडिया खिलाफत कमेटी है उसके भी अध्यक्ष के तौर पर रहे थे। ठीक है, चलिए तो एक नाम आपको यहां पर यह ध्यान रखना है। इसके अलावा 1922 का अधिवेशन, 1922 का जो अधिवेशन है ये सी आर दास द्वारा किया गया था, चितरंजन दास, चितरंजन दास, 1922 का अधिवेशन। अब ये 1922 का समय है जिसके बाद आपको मालूम है कि जो Congress खिलाफत जो पार्टी है उसका गठन किया जाएगा, जो जिसमें जो है सक्रिय भूमिका मोतीलाल नेहरू जी ने भी 1923 में निभाई थी। तो 1922 का जो सेशन है ये चितरंजन दास जी की अध्यक्षता में हुआ था। इनको देशबंधु कहा जाता है, इनको क्या कहा जाता है? देशबंधु। ठीक है, और ये अधिवेशन हुआ था गया में, गया में, और इन्होंने इन्होंने स्वराज पार्टी की स्थापना की, स्वराज पार्टी, इनके नाम पे भी स्वराज पार्टी लिखा जाएगा। तो स्वराज पार्टी का इन्होंने स्टैब्लिशमेंट किया था, गांधी जी से मतभेद थोड़े से यहाँ पर हो गए थे। तो 1922 का ये जो अधिवेशन है, जो यहाँ पे आपको ये भी ध्यान रखना है। बंगाल स्वराज पार्टी से भी बिलोंग करते थे। 1923 की बात करते हैं, 1923 में, 1923 में अधिवेशन हुआ है, वो अधिवेशन किया था अबुल कलाम आजाद जी ने। ठीक है, किसने किया था? अबुल कलाम आजाद। 1923 का अधिवेशन जो है वो अबुल कलाम आजाद जी के द्वारा किया गया था, और ये दिल्ली का विशेष अधिवेशन था। ये अधिवेशन जो है वो दिल्ली में किया गया था, और दिल्ली में ये विशेष अधिवेशन किया गया था, विशेष विशेष अधिवेशन, विशेष अधिवेशन। ठीक है, इसके अलावा अब्दुल कलाम आजाद न सिर्फ 1923 में बल्कि 1940 से लेकर के 1946 तक भी अध्यक्ष रहे थे। 1940 से लेकर के 1940 से लेकर के 1946 तक भी Congress के अध्यक्ष बने रहे। तो एक नाम हमको वहां पर लिस्ट में जाकर के आप पीछे आठवां नाम यहां पर आप लिख सकते हैं, आठवां नाम हमको यहां पर मिल गया है। 1940 से लेकर के 1946 तक इन्होंने अध्यक्षता जो है वो Congress की करी थी। एक आध पॉइंट इस इनके नाम पर हमको थोड़ा सा और ध्यान रखना चाहिए कि अबुल कलाम आजाद जी जो थे इनको भी मरणोपरांत भारत रत्न पुरस्कार मिला था, मरणोपरांत इनको भी भारत रत्न पुरस्कार मिला। इसके अलावा यूजीसी का एस्टैब्लिश उन्होंने किया था, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, और आईआईटी जो है उसको भी एस्टैब्लिश करने में इनका काफी ज्यादा योगदान हमको देखने को मिलता है। तो 1923 तक हमने अबुल कलाम आजाद जी को यहां पर समझ लिया है। 1924 में most and most important thing, 1924, 1924, ये एकमात्र अधिवेशन है जो कि महात्मा गांधी जी के द्वारा किया गया था। ठीक है, मोहनदास करमचंद गांधी जी के द्वारा, और ये कहां किया था, कहां किया गया था? बेलगांव में। ठीक है, बेलगांव अधिवेशन जो है वो उसकी अध्यक्षता किसने करी है? मोहनदास करमचंद गांधी जी ने। हालांकि 1924 में इसकी अध्यक्षता के बाद महात्मा गांधी जी ने आ, जो राजनीति है उससे संन्यास भी ले लिया था एक बार। ठीक है, तो ये हमको यहाँ पर ध्यान रखना है, गांधी जी के लिए इंपॉर्टेंट है बहुत ज्यादा। 1925 का अधिवेशन जो है ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, 1925 का, ये सरोजनी नायडू जी के द्वारा किया गया था। तो इसकी अध्यक्षता किसने करी है? सरोजनी सरोजिनी सरोजिनी नायडू, ठीक है। और यह अधिवेशन हुआ था कानपुर में। अब जब इस पॉइंट को हम यहां पर लिख रहे हैं तो हमें ध्यान रखना है Indian National Congress की पहली भारतीय महिला अध्यक्षा, ठीक है, Indian National Congress की पहली भारतीय महिला अध्यक्षा जो है वो आपको यहां पर नाम ध्यान रखना चाहिए। तो अब ये बात आपको समझ में आ गई। 1925 का जो अधिवेशन है ये भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कानपुर में हुआ है और पहली भारतीय महिला अध्यक्षा के रूप में आप इनको जानते हैं। अब इसके बाद जो नाम आने वाला है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद 1924 के बाद अगला नाम जो यहाँ पर आने वाला है वो आने वाला है जवाहरलाल नेहरू जी का, ठीक है। और जवाहरलाल नेहरू जी उन्नीस सौ जवाहरलाल नेहरू जी जो है जवाहरलाल नेहरू जी जो है उन्नीस सौ उनतीस में अध्यक्ष बनते हैं, ध्यान रखेंगे। उन्नीस सौ उनतीस में अध्यक्ष बने, 1930 में अध्यक्ष बने। इसके अलावा ये 1936-37 में भी अध्यक्ष बने, 36, 1937 इत्यादि में भी उन्होंने अध्यक्षता करी है जवाहरलाल नेहरू जी ने। उसके अलावा 1946 में अध्यक्षता करी है। उसके अलावा उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर के उन्नीस सौ चौवन तक, 1946 में उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर के उन्नीस सौ चौवन तक लगातार ये Congress के अध्यक्ष रहे हैं। तो काफी ज्यादा कह सकते हैं कि इनका इंपॉर्टेंट यहाँ पर नाम हो जाता है, ठीक है। और ये भारत के पहले प्रधानमंत्री भी हैं। उन्नीस सौ उनतीस में ये जब अध्यक्ष बने थे तो इन्हीं के इन्हीं के समय में उन्नीस सौ उनतीस में जब ये Congress के अध्यक्ष बने तो इन्हीं के समय में लाहौर में अधिवेशन हुआ। इन्हीं के समय में कहां पर अधिवेशन हुआ? लाहौर में। लेकिन यहां ध्यान रखने की बात यह है कि उन्नीस सौ उनतीस में Congress के अध्यक्ष चुने नहीं गए थे, ये निर्वाचित नहीं हुए थे, बल्कि अपने पिता को का स्थान इन्होंने लिया था, इन्होंने अपने पिता का स्थान लिया था। तो इस तरीके से एक परिवार की विजय थोड़ी सी हमको यहां पर दिखाई देती है और एक परिवार से एक व्यक्ति पिता की जगह पर पुत्र जो है एस्टैब्लिश होने की ये पहली बार घटना यहां पर देखी गई। और जवाहरलाल नेहरू जी जो थे, जे एल नेहरू जी, वो आपको यहां से अध्यक्ष बनते हुए दिखाई देते हैं उन्नीस सौ उनतीस में। उन्नीस सौ उनतीस में ही प्रसिद्ध लाहौर अधिवेशन हुआ, जिसमें रावी नदी के किनारे जो है वो शपथ ली गई थी कि हम दिसंबर में जो है क्या किया इन्होंने, दिसंबर में, दिसंबर उन्नीस सौ जो उन्नीस सौ जो तीस है, उनतीस है, उसमें जो है झंडा लहराया था और उन्नीस सौ छब्बीस जनवरी 1930 में पहली बार स्वतंत्रता दिवस मनाए जाने की घोषणा करी गई थी। 1930 वाला जो अधिवेशन है, 1930 वाला जो अधिवेशन है, ये कराची में हुआ था। तो ये कराची अधिवेशन भी इनका बहुत ज्यादा फेमस है, कराची अधिवेशन। 1936 में जो अधिवेशन हुआ था, 1936 में, 1936 में, जो अधिवेशन हुआ था ये लखनऊ में हुआ था, लखनऊ। ये अधिवेशन उन्होंने कहां किया था? लखनऊ में किया था। और 1937 वाला जो अधिवेशन है ये आपका फैजपुर में हुआ था। कहां पे हुआ था? फैजपुर, फैजपुर, फैजपुर अधिवेशन इसको हम लोग कहते हैं। इसके अलावा जैसे उन्नीस सौ इक्यावन के अधिवेशन की बात करते हैं तो उन्नीस सौ इक्यावन में दिल्ली में अधिवेशन हुआ था, उन्नीस सौ बावन में उन्होंने हैदराबाद में अधिवेशन किया, उन्नीस सौ तिरपन चौवन में जो अधिवेशन हुआ है वो कलकत्ता में अधिवेशन हुआ है। तो इस तरीके से डिफरेंट डिफरेंट अधिवेशन हमको अलग अलग समय में दिखाई देते हैं। क्लियर है बात? हाँ या नहीं? ठीक है, क्लियर हो रही बात? यहाँ पर सारी चीजें समझ में आ रही है। उन्नीस सौ उनतीस वाला जो इनका जो समय है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। उन्नीस सौ इकतीस की बात करते हैं, नाइनटीन थर्टी वन की बात करते हैं। उन्नीस सौ इकतीस में Congress की अध्यक्षता जो है वो सरदार जी ने करी है। सरदार कौन? वल्लभ भाई पटेल। सरदार वल्लभ भाई पटेल जो हैं उन्होंने अध्यक्षता करी है कराची की, और इन्हीं के इसी अध्यक्षता के दौरान, इसी अध्यक्षता के दौरान आप देखेंगे, इसी अध्यक्षता के दौरान आप देखेंगे कि जो गांधी इरविन पैक्ट है, कराची अधिवेशन, गांधी इरविन जो पैक्ट है वो आपको देखने को मिलता है, गांधी इरविन समझौता। ठीक है, गांधी इरविन समझौता जो है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलता है, जिसके बारे में आपने खूब अच्छे तरीके से पढ़ा होगा, उसकी डिटेलिंग में हम नहीं जा रहे हैं। इसके अलावा आप देखोगे तो उन्नीस सौ चौंतीस से लेकर के उन्नीस सौ पैंतीस, यानी कि उन्नीस सौ चौंतीस पैंतीस में ये जो अध्यक्षता है, अच्छा नवा नंबर आप यहां पर लिख सकते हैं कि एक से अधिक बार अध्यक्षता जो है वो यहां पर जवाहरलाल नेहरू जी करते हुए दिखाई दे रहे हैं। और दसवां नंबर आप यहां पर लिख सकते हैं सरदार वल्लभ भाई पटेल के नाम पे। अब माफ कीजिएगा, यहां पर नहीं, यहां पर ये नाम आप लिखिएगा इस जगह पे। ठीक है, उन्नीस सौ चौंतीस और उन्नीस सौ पैंतीस में जो अध्यक्षता है, उन्नीस सौ चौंतीस से उन्नीस सौ पैंतीस तक की जो अध्यक्षता है ये राजेंद्र प्रसाद जी के द्वारा करी गई थी बॉम्बे और लखनऊ में। कहां पर करी गई थी? बॉम्बे और लखनऊ में उन्नीस सौ चौंतीस पैंतीस में। और ये किसने करी है? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। और आप सब लोगों को मालूम है कि ये भारत के पहले कौन थे? राष्ट्रपति थे। ठीक है, तो ये एक नाम आपको यहां पर और मिल गया, एक और Congress के व्यक्ति मिल गए जिन्होंने दो बार अध्यक्षता करी है एटलीस्ट। इसके बाद जिनका नाम आएगा वो भी बहुत ही महत्वपूर्ण नाम है, उन्नीस सौ अड़तीस, नाइनटीन थर्टी एट और नाइनटीन थर्टी नाइन, ये ग्यारहवां नाम आप हम यहां पर लिखना चाहेंगे। और ये नाम है श्री सुभाष चंद्र बोस जी का, सुभाष चंद्र बोस जी का। और आपको मालूम है कि इन्होंने ये अधिवेशन जो है हरिपुरा और त्रिपुरी, हरिपुरा, हरिपुरा और त्रिपुरी में ये अधिवेशन किए गए थे। ठीक है, ये दो अधिवेशन किए थे। और आप लोगों को मालूम है आईएनए की स्टैब्लिशमेंट इन्होंने किया है। ठीक, इन्होंने स्टैब्लिशमेंट किसका किया है? आईएनए। फुल फॉर्म उम्मीद करते हैं कि आप सब लोग जानते होंगे। तो आईएनए का एस्टैब्लिशमेंट भी इन्होंने किया हुआ था, तो बहुत इंपॉर्टेंट नाम है। ठीक, अब हम बात करेंगे उन्नीस सौ अड़तीस के बाद उन्नीस सौ सैंतालीस में उन्नीस सौ सैंतालीस में, 1947 में आचार्य जेबी कृपलानी, जेबी कृपलानी, ठीक है, जेबी कृपलानी, ये नाम यहां पर इंपॉर्टेंट याद रखना है। क्यों याद रखना है? इनके समय में भारत में सत्ता परिवर्तन हुआ है, या यूं कह सकते हैं सत्ता हस्तांतरण जो है वो जेबी कृपलानी के समय में हुआ था। ये मेरठ सेशन था जहां आप ये ध्यान रखेंगे कि इनके समय में भारत स्वाधीन हुआ, स्वाधीन भारत। तो स्वाधीन भारत के समय में ये नहीं बने थे, यानी भारत उस समय गुलाम था जब इन्होंने अध्यक्षता करी, लेकिन उस समय आजाद भी हो गया जब ये अध्यक्ष थे। उसके बाद 1948 में, 1948 में पट्टाभी सीतारमैया, 1948, ये भी एक इंपॉर्टेंट नाम आपको ध्यान रखना है, पट्टाभी सीतारमैया, ठीक है। तो पट्टाभी सीतारमैया जो है, इन्होंने अध्यक्षता करी थी, इन्होंने अध्यक्षता करी है कहां पर? जयपुर में, जयपुर में। और ये भी एक प्रकार का कह सकते हैं कि विशेष सत्र था एक प्रकार से अगर देखा जाए तो Congress का, बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है। Congress की अध्यक्षता इन्होंने करी है। जयपुर कॉन्फ्रेंस जो है आपको यहां पर देखने को मिलता है पट्टाभी सीतारमैया का 1948 में। और इसके अलावा इसके अलावा उन्नीस सौ उनचास में भी ये अध्यक्ष रहे थे 1949 में। तो एक बारहवां नाम हम आपको यहां पर लिखता हुआ दिखाई देंगे, पट्टाभी सीतारमैया ने दो बार अध्यक्षता करी है 1938 और 1939, माफ कीजिएगा 1948 और 1949 में। इसके बाद आप सब लोगों को मालूम है टंडन जी आए 1950 में, 1950 में राजर्षि टंडन, पुरुषोत्तम दास, पुरुषोत्तम दास टंडन, जिनको आप राजर्षि के नाम से भी जानते हैं। राजर्षि पुरुषोत्तम दास टंडन जी जो हैं, इन्होंने जो अध्यक्षता करी थी ये नासिक में करी थी। कहां पे करी थी? नासिक में। और आप सब लोगों को मालूम होना चाहिए कि राजर्षि पुरुषोत्तम दास टंडन वो व्यक्ति थे जो चाहते थे कि हिंदी जो है वो क्या बन जाए, भारत की, भारत की राष्ट्रभाषा बने। तो भारत की राष्ट्रभाषा बनाने में, भारत की राष्ट्रभाषा बनाने में को हिंदी के रूप में रिप्रेजेंट करने में इनका काफी बड़ा योगदान रहा है। इनके हिंदी संस्कृत कॉलेजेस भी हैं, राजर्षि पुरुषोत्तम दास टंडन कॉलेज भी है इनके नाम से, आप सब लोगों को मालूम है। हिंदी के बहुत पुरजोर कह सकते हैं कि समर्थक थे ये, ठीक है। 1950 में आपको यहां पर एक नाम ये देखने को मिलता है। इसके बाद आप लोगों को बहुत ही फेमस नाम देखने को मिलेगा जो कि इंदिरा गांधी जी का है, ठीक है। 1959 में, 1959 में इंदिरा गांधी जी, इंदिरा गांधी जी ये अध्यक्षा बनी Congress की, और आ, आ, इन्होंने दिल्ली में अध्यक्षता करी है। सबसे पहले इन्होंने अध्यक्षता कहां करी है? दिल्ली में।
1959 में, उन्नीस सौ उनसठ में। इसके बाद एक बार और अध्यक्षता का पद इनको मिला है 1978 से लेकर के 1984 तक। 1974 से लेकर के 1984 तक इन्होंने भी अध्यक्षता करी है। तो इस दौरान आप देख सकते हैं काफी लंबा कार्यकाल इनका भी रहा है। ठीक है, तो यहां पर आप तेरहवां नाम लिख सकते हैं, थर्टींथ नाम लिख सकते हैं। बारह नाम ऊपर मैंने लिख दिए थे, तेरह नाम भी मैंने आपको यहां पर लिखे जो Congress की अध्यक्षता जो है वो एक बार से अधिक बार कर रहे हैं। इंदिरा गांधी जी का नाम आपको यहां पर देखने को मिला। इसके अलावा 1960 में बीच में इसी दौरान, क्योंकि यहाँ पे लगातार हमने उनका कार्यकाल दिखा दिया, तो 1960 में एक नाम आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। 1960 में जिन्होंने अध्यक्षता करी है वो है नीलम संजीव रेड्डी। नीलम संजीव रेड्डी, इन्होंने Congress की अध्यक्षता करी है और ये अध्यक्षता कहां करी है? बंगलुरु में, बंगलुरु। ठीक है, तो बेंगलुरु में नीलम संजीव रेड्डी जी के भी अध्यक्षता में अध्यक्ष रहे थे। उन्नीस सौ पिचासी में, यानी कि जब आप यहां पर देख सकते हैं चौरासी तक तो इन्होंने इंदिरा गांधी जी ने किया। उन्नीस सौ पिचासी में जो Congress के अध्यक्ष बने वो कौन थे? राजीव गांधी। राजीव गांधी जी, राजीव गांधी जो कि उन्नीस सौ पिचासी में अध्यक्ष बने थे। 1985 में जो अध्यक्ष बने इंदिरा गांधी जी के बाद में, ठीक है, इनके बारे में आप कहेंगे कि भारत में, भारत में सबसे युवा प्रधानमंत्री के रूप में इनको जाना गया। ठीक है, यंगेस्ट प्राइम मिनिस्टर थे जो 40 साल की उम्र में ही आपको मालूम है क्या बन गए थे, प्राइम मिनिस्टर बन गए थे, और 41 साल के थे जब ये Congress के अध्यक्ष बने। तो युवा Congress अध्यक्ष के रूप में भी इनको जाना जाता है। लेकिन भारतीय या स्वतंत्र भारत, भारतीय का मतलब स्वतंत्र भारत के बाद, स्वतंत्र भारत के, स्वतंत्र भारत के पहले युवा कांग्रेसी, सबसे पहले युवा कांग्रेसी स्वतंत्र भारत के कौन है? वो ये है। ये नाम आपको यहां पर ध्यान रखना है। क्लियर है? ये नाम हमको यहां पर ध्यान रखना चाहिए। ठीक है, इसके अलावा यहां पर एक नाम हमने लिखा था अबुल कलाम जी का, अबुल कलाम जी, अबुल कलाम आजाद, ये नाम आपको यहां पर लिखा हुआ देखने को मिल रहा है। इसमें एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आप ऐड कर सकते हैं, इसमें एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ऐड कर सकते हैं। अबुल कलाम जो थे Indian National Congress के, Indian National Congress के सबसे सबसे युवा अध्यक्ष। ठीक है, जब बिल्कुल यंग थे तब जो है इन्होंने अध्यक्षता करी हुई थी Indian National Congress की, और ये उस समय जो है 35 वर्ष की उम्र के थे। कितने वर्ष की उम्र के? 35 वर्ष की उम्र के थे। और यहां पर आप देख सकते हैं जो ये राजीव गांधी जी हैं, ये आपके उस समय 41 साल के थे जब इन्होंने अध्यक्षता करी है। और स्वतंत्र भारत के अगर देखा जाए तो सबसे युवा, पहले सबसे युवा स्वतंत्र भारत के जो सबसे युवा कांग्रेसी हैं वो यही है।
ये नाम आ गया आगे आपका राजीव गांधी के नाम पर, ठीक है। अब इसके बाद जो नाम आएगा वो आपको इंपॉर्टेंट मालूम ही है। इसके बाद जिसका जिनका नाम आने वाला है उन्नीस सौ अट्ठानवे से लेकर के उन्नीस सौ अट्ठानवे से लेकर के 2017 तक लगातार Congress का अध्यक्ष का कार्यकाल जो है वो श्रीमती सोनिया गांधी जी ने संभाला है, सोनिया गांधी जी। और इनके नाम पे हमको ध्यान रखना है सबसे लंबा कार्यकाल, सबसे लंबा जो कार्यकाल है Congress के अध्यक्ष के तौर पर वो किसका है? सोनिया गांधी जी का है। उन्नीस सौ अट्ठानवे से लेकर के लगातार 2017 तक ही रही। इसके बाद 2017 से लेकर के 2019 तक, 2017 से लेकर के 2019 तक राहुल गांधी जी, राहुल गांधी जी जो हैं ये Congress के अध्यक्ष रहे थे। हालांकि ये भी काफी युवा रहे, लेकिन सबसे युवा के रूप में इनको नहीं जाना सकता है, वो थे राजीव गांधी जी। और अब आपको मालूम है कि 2019 से लेकर के 2022 यानी अभी तक आप देख सकते हैं अंतरिम अध्यक्ष रही थी, अंतरिम अध्यक्षा अध्यक्षा रही थी श्रीमती सोनिया गांधी जी, ठीक है। और अभी आपने देखा कि आज बहुत सारे मतों को प्राप्त करते हुए 2022 से अब आगे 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 कब तक, जब तक देखते हैं कब तक, ठीक है। तो अब आगे जो है अध्यक्ष रहेंगे mallikarjun mallikarjun kharge. तो ये मैंने आपको Congress का एक संक्षिप्त इतिहास बता दिया अध्यक्ष का नाम लेते हुए, और शुरुआत में मैंने आपको यही बताया कि Congress किस तरीके से इंपॉर्टेंट था, किस प्रकार से Congress की जो इंपॉर्टेंस है वो आपको समझ में आती है। तो उम्मीद करते हैं कि ये पूरा का पूरा सेशन आपको अच्छी तरीके से समझ में आया होगा और आपने अच्छी तरीके से इसको एंजॉय भी किया होगा। और यदि अगर आपको इससे संबंधित किसी प्रकार का कोई कंफ्यूजन है तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर पूछ सकते हैं। साथ ही साथ आप इसके बारे में क्या अदर इंफॉर्मेशन रखते हैं जरूर हमको बताइएगा। अन्य इंफॉर्मेशन आप किस प्रकार की रखते हैं Indian National Congress के बारे में, कौन सी ऐसी चीज़ है जो आप हमसे साझा करना चाहते हैं, आप इन सब चीज़ों को कमेंट सेक्शन में भी साझा कर सकते हैं। साथ ही साथ आप हमारे इस टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ करके या फिर किसी प्रकार के सोशल मीडिया जो हमारा प्लेटफॉर्म है, चाहे वो फेसबुक हो या फिर आप इंस्टाग्राम में हो, वहां पर भी आप अपनी जो बातें हैं वो हमसे शेयर कर सकते हो, ठीक है। तो आज के लिए फिलहाल इतना ही, मुलाकात करेंगे अगले सत्र में आप सभी लोगों से। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।